मोर मयारुक देश के रहवैया हो, जोहार। अगस्त के ये महीना म आप सब्बो मन के पाती, संदेसा अउ कार्ड मन ह मोर कार्यालय ला तिरंगामय कर दे हे। मोला अइसे शायदे कोनो पाती मिले होही जेमे तिरंगा नइ होवय या तिरंगा अउ आजादी ले जुड़े बात नइ होवय। लइका युवा संगवारी मन अमृत महोत्सव म बहुते सुघ्घर सुघ्घर चित्र अउ कलाकारी घलो बना के पठोए हें। आजादी के ये महीना म हमर जम्मो देश म हर शहर हर गांव म अमृत महोत्सव के अमृत धारा बोहावत हे। अमृत महोत्सव अउ स्वतंत्रता दिवस के ये विशेष मौका म हमन देश के सामूहिक शक्ति के दर्शन करे हन। एक चेतना के जनवारो होए हे। अतका बड़का देश, अतका विविधता, फिर जब बात तिरंगा फहराए के आइस त हर कोनो एक के भावना म बोहावत दिखिस। तिरंगा के गौरव के पहली प्रहरी बन के लोगन मन खुदे आघू आइन। हमन स्वच्छता अभियान और टीकाकरण अभियान म घलो देश के भावना ला देखे हन। अमृत महोत्सव म हमन ला फेर देशभक्ति के वैसनेच जज्बा देखे ला मिलत हे। हमर सैनिक मन ऊंचा ऊंचा पहाड़ के चोटी म देश के सीमा ऊपर और बीच समुद्र म तिरंगा फहराइन। लोगन मन तिरंगा अभियान खातिर आने आने नवाचारी तरीका घलो निकालिन। जैसे युवा संगवारी कृष्णनील अनिल जी ह। अनिल जी एक पजल कलाकार हे और वो मन रिकॉर्ड बखत म सुंदर तिरंगा मोजिक कलाकृति तैयार करे हैं। कर्नाटका के कोलार म लोगन मन 630 फीट लंबा और 205 फीट चाकर तिरंगा पकड़ के अनूठा दृश्य प्रस्तुत करिन। असम म सरकारी कर्मी मन ह दिघाली पुखरी वार मेमोरियल म तिरंगा फहराए खातिर अपन हाथ ले 20 फीट के तिरंगा बनाइन। यही रकम इंदौर म लोगन मन मानव श्रृंखला के माध्यम ले भारत के नक्शा बनाइन। चंडीगढ़ में युवा मन विशाल मानव तिरंगा बनाइन। ये दोनों प्रयास गिनीज रिकॉर्ड में घलो दर्ज करे गे हे। ये सब के बीच हिमाचल प्रदेश के गंगोट पंचायत ले एक बड़ प्रेरणादायक उदाहरण घलो देखे ला मिलिस। यहाँ पंचायत में स्वतंत्रता दिवस के कार्यक्रम में प्रवासी मजदूर मन के लइका मन ला मुख्य अतिथि के रूप में सम्मिलित करे गिस।
संगवारी हो, अमृत महोत्सव के ये रंग खाली भारते म नहीं, भलुक दुनिया के आने देश मन म घलो देखे ला मिलिस। बोत्सवाना म उहां के रहइया स्थानीय गायक मन भारत के आजादी के 75 बछर मनाए खातिर देशभक्ति के 75 ठन गीत गाइन। एमे अउ खास बात ये हे कि ये 75 ठन गीत हिंदी, पंजाबी, गुजराती, बंगला, असमिया, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा अउ संस्कृत जइसे भाखा म गाए गिस। इही रकम नामीबिया म भारत नामीबिया के सांस्कृतिक पारंपरिक संबंध ऊपर विशेष डाक टिकट जारी करे गिस। संगवारी हो, मैं अउ एक ठन खुशी के बात बताना चाहत हौं। अभी कुछ दिन पाछू मोला भारत सरकार के सूचना अउ प्रसारण मंत्रालय के कार्यक्रम म जाए के मौका मिलिस। उहां वो मन स्वराज दूरदर्शन के धारावाहिक के स्क्रीनिंग रखे रहिन। मोला ओखर प्रीमियर म जाए के मौका मिलिस। ये आजादी के आंदोलन म हिस्सा ले वाले अनसुने नायक नायिका मन के प्रयास ले देश के युवा पीढ़ी ला परिचित कराए के एक सुंदर पहल हे। दूरदर्शन म हर रविवार रात 9 बजे एखर प्रसारण होथे। अउ मोला बताए गिस कि 75 सप्ताह तक ये चलने वाला हे। मोर आग्रह हे कि आप मन समय निकाल के एला खुद देखें अउ अपन घर के लइका मन ला घलो खचित दिखावंय। अउ स्कूल कॉलेज के लोगन मन एला रिकॉर्ड करके जब सोमवार के स्कूल कॉलेज खुलथे, तब विशेष कार्यक्रम के रचना घलो कर सकत हें, ताकि आजादी के जन्म के ये महानायक मन के प्रति हमर देश म एक नवा जागरूकता पैदा हो सकय। आजादी के अमृत महोत्सव अवइया बछर माने अगस्त 2023 तक चलही। देश खातिर, स्वतंत्रता सेनानी मन खातिर जेन लेखन आयोजन आदि हम करत हन, हमन ला ओला अउ आगू बढ़ाना हे। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, हमर पूर्वज मन के ज्ञान, हमर पूर्वज मन के दीर्घ दृष्टि अउ हमर पूर्वज मन के एकात्म चिंतन आज घलो कतका महत्तम के हे। जब ओखर गहराई में जाथन, त हम आश्चर्य ले भर जाथन। हजारों बछर जुन्ना हमर ऋग्वेद, ऋग्वेद म कहे गे हे, "ओमान मापो मानुषिः अमृतकम धात तोकाय तनयाय शं योः। यूयं हिष्ठा भिषजो मातृतमा विश्वस्य स्थातुः जगतो जनित्रिः।" माने, हे जल, आप मानवता के परम मित्र हव, आप जीवनदायिनी हव, आप मन ले अन्न पैदा होथे अउ आपे मन ले हमर संतान मन के हित होथे।
आप मन हमला सुरक्षा प्रदान करने वाला हव अउ सब्बो बुराई मन ले दुरिहा रखथव। आप मन सबले उत्तम औषधि हव अउ आपे मन ये ब्रह्मांड के पालनहार हव। सोचव, हमर संस्कृति म हजारों बछर पहिली जल अउ जल संरक्षण के महत्तम समझाए गे हे। जब ये ज्ञान हम आज के संदर्भ म देखथन त रोमांचित हो जाथन। फिर जब यही ज्ञान ल देश अपन सामर्थ्य के रूप म स्वीकार करथे त ओखर ताकत अनेकों गुना बाढ़ जाथे। आप मन ल सुरता होही, मन की बात म चार महीना पाछू मैं हा अमृत सरोवर के बात करे रहेंव। ओखर बाद आने आने जिला म स्थानीय प्रशासन जुटिस, स्वयंसेवी संस्थान मन जुटिन अउ स्थानीय लोगन मन जुटिन। देखते देखत अमृत सरोवर के निर्माण एक जन आंदोलन बन गईस। जब देश खातिर कुछु करे के भावना होथे, अपन कर्तव्य के जनवारो होथे, अवैया पीढ़ी के चिंता होथे, त सामर्थ्य घलो जुड़थे अउ संकल्प नेक बन जाथे। मोला तेलंगाना के वारंगल के एक सुंदर प्रयास के जानकारी मिले हे। यहाँ एक नवा ग्राम पंचायत के गठन होए हे, जेखर नाव है मंगत्या वाल्या थांडा। ये गांव जंगली क्षेत्र के नजीक है। यहाँ के गांव के नजीके एक ऐसे ठिया है जिहां मानसून के दौरान बहुत अकन पानी सकलात जावत रहिस। गांव वाला मन के पहल म अब वो ठिया ला अमृत सरोवर अभियान के अंतर्गत विकसित करे जावत हे। ये पइत मानसून के दौरान होए बरसा म ये सरोवर पानी ले लबालब भर गे हे। मैं मध्य प्रदेश के मंडला म मोचा ग्राम पंचायत म बने अमृत सरोवर के बारे म घलो आप मन ल बताना चाहत हौं। ये अमृत सरोवर कान्हा राष्ट्रीय उद्यान के नजीक बने हे अउ एखर ले ये इलाका के सुंदरता अउ बाढ़ गे हे। उत्तर प्रदेश के ललितपुर म नवनिर्मित शहीद भगत सिंह अमृत सरोवर घलो लोगन मन ला बने आकर्षित करत हे। यहाँ के निवारी ग्राम पंचायत म बने ये सरोवर चार एकड़ म फैले हे। सरोवर के किनारे होए वृक्षारोपण एखर शोभा ला बढ़ावत हे। सरोवर के नजीक लगे 35 फीट ऊंचा तिरंगा ला देखे खातिर घलो दूर दूर से लोगन मन आवत हें। अमृत सरोवर के ये अभियान कर्नाटका म घलो जोरहा चलत हे।
यहाँ के बागलकोट जिला के बिलकेरूर गांव म लोगन मन बहुते सुंदर अमृत सरोवर बनाए हैं। असल म ये क्षेत्र म पहाड़ ले निकले पानी के कारण लोगन मन ल बहुते अड़चन होवत रहिस। किसान और उनखर फसल ल घलो नुकसान पहुंचत रहिस। अमृत सरोवर बनाए खातिर गांव के लोगन मन सब्बो पानी ल बांधत एक कोती ले आइन। एखर ले क्षेत्र म बाढ़ के समस्या घलो दुरिहागे। अमृत सरोवर अभियान हमर आज के अनेक समस्या मन के समाधान त करथे, हमर अवैया पीढ़ी खातिर घलो उतके जरूरी है। ये अभियान के अंतर्गत कईयों जगह म जुन्ना तरिया मन के घलो कायाकल्प करे जाथे। अमृत सरोवर के उपयोग पशु मन के पियास बुताए के संगे संग खेती किसानी खातिर घलो होवत हे। ये तरिया मन के कारण तीर तखार के क्षेत्र के भूमिगत जल स्तर बाढ़ गे हे। उहें एखर चारों कोती हरियाली घलो बाढ़त हे। अतकेच नहीं, कईयों जगह लोगन मन अमृत सरोवर म मछली पालन की तैयारी म घलो जुटे हैं। मोर आप जम्मो मन ले और खास करके मोर युवा संगवारी मन ले आग्रह है कि आप मन अमृत सरोवर अभियान म बढ़ चढ़ के हिस्सा लेवाओ और जल संचय और जल संरक्षण के ये प्रयास मन ला पूरा ताकत देवाओ, एला आगू बढ़ावाओ। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, असम के बोंगाई गांव में एक ठन दिलचस्प परियोजना चलाए जावत हे, प्रोजेक्ट संपूर्णा। ये अभियान के उद्देश्य है कुपोषण के विरुद्ध लड़ाई और ये लड़ाई के तरीका घलो बहुते विशेष है। एखर अंतर्गत कोनो आंगनबाड़ी केंद्र के एक स्वस्थ लइका के दाई एक कुपोषित लइका के दाई ले हर सप्ताह भेंट करथे और पोषण ले संबंधित सब्बो जानकारी म चर्चा करथे। माने एक दाई दूसर दाई के संगवारी बन के ओखर सहायता करथे, ओला सीख देथे। ये अभियान के सहायता ले ये क्षेत्र म एक बछर म नब्बे प्रतिशत ले ज्यादा लइका मन के कुपोषण दूर होए हे। आप मन कल्पना कर सकत हव का कुपोषण दूर करे म गीत संगीत और भजन के घलो प्रयोग हो सकत हे? मध्य प्रदेश के दतिया म मेरा बच्चा अभियान, ये मेरा बच्चा अभियान म एखर सफलतापूर्वक प्रयोग करे गे हे। एखर अंतर्गत जिला म भजन कीर्तन आयोजित होइस।
जेमे पोषण गुरु कहाए वाला शिक्षक मन ला बुलाए गइस। एक मटका कार्यक्रम घलो होइस। एमे माई लोगिन मन आंगनबाड़ी केंद्र खातिर मुठा भर अनाज लेके आथें अउ इही अनाज ले शनिवार के बाल भोज के आयोजन करे जाथे। एखर ले आंगनबाड़ी केंद्र म लइका मन के हाजिरी बाढ़े के संगे संग कुपोषण घलो कम होए हे। कुपोषण के प्रति जागरूकता बढ़ाए खातिर एक अनूठा अभियान झारखंड म घलो चलत हे। झारखंड के गिरिडीह म सांप सीढ़ी के एक ठन खेल तैयार करे गे हे। खेल खेल म लइका मन अच्छा अउ खराब आदत के बारे म सीखत हें। संगवारी हो, कुपोषण ले जुड़े अतका कन अभिनव प्रयोग मन के बारे म मैं आप मन ल ये खातिर बतावत हंव, काहे कि हम जम्मो मन ल घलो अवइया महीना म ये अभियान ले जुड़ना है। सितंबर के महीना तिहार के संगे संग पोषण ले जुड़े बड़का अभियान ल घलो समर्पित हे। हमन हर बछर एक ले तीस सितंबर के बीच पोषण माह मनाथन। कुपोषण के विरुद्ध देश म कईयों रचनात्मक और विविध प्रयास करे जावत हे। तकनीकी के अच्छा प्रयोग और जन भागीदारी घलो पोषण अभियान के महत्वपूर्ण हिस्सा बने हैं। देश में लाखों आंगनबाड़ी कार्यकर्ता मन ला मोबाइल उपकरण दे से लेके आंगनबाड़ी सेवा के पहुंच ला मॉनिटर करे खातिर पोषण ट्रैकर घलो लोकार्पित करे गे हे। सब्बो वांछित जिला मन और पूर्वोत्तर के राज्य मन म चौदह ले अठारह बछर के बेटी मन ला घलो पोषण अभियान के दायरा म लाए गे हे। कुपोषण के समस्या के निराकरण इही कदम तक सीमित नहीं है। ये लड़ाई में दूसर कईयों औ पहल मन के घलो विशेष भूमिका है। उदाहरण के रूप में जल जीवन मिशन ल लेवव, तब भारत ल कुपोषण मुक्त कराए म ये मिशन के घलो बहुते बड़ा प्रभाव होवैया है। कुपोषण के चुनौती ले निपटे म सामाजिक जागरूकता ले जुड़े प्रयास महत्वपूर्ण भूमिका निभाथें। मैं आप जम्मो मन ले आग्रह करहूं कि आप मन अवैया पोषण माह म कुपोषण या माल न्यूट्रिशन ला दूर करे के प्रयास म खचित हिस्सा लेवव। मोर मयारुक देश के रवैया हो, चेन्नई ले श्रीदेवी वरदराजन जी ह मोला एक ठन सुरता भेजे हे। वो मन माई जीओवी म अपन बात कुछ ये रकम ले लिखे हैं। नवा बछर के आय म अब पांच महीना ले कम बखत बांचे हे और हम सब्बो मन जानथन कि अवैया नवा बछर इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स के रूप म मनाए जाही। वो मन मोला देश के एक मिलेट मानचित्र घलो भेजे हैं। संगे संग पूछे हैं कि का आप MANN KI BAAT म अवैया कड़ी म एखर ऊपर चर्चा कर सकत हव। मोला अपन देशवासी मन के ये रकम के भावना देख के बहुते आनंद के अनुभूति होथे। आप मन ल सुरता होही कि संयुक्त राष्ट्र ह एक प्रस्ताव पारित करके बछर 2023 ल इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स घोषित करे हे। आप मन ल ये जान के घलो बहुते खुशी होही कि भारत के ये प्रस्ताव ल 70 ले ज्यादा देश मन के समर्थन मिले रहिस। आज दुनिया भर म मोटा अनाज के मिलेट्स के आकर्षण बाढ़त जात हे। संगवारी हो, जब मैं मोटा अनाज के बात करथौं त मोर एक ठन प्रयास ल घलो आज आप मन संग साझा करना चाहत हौं। पाछू कुछ बखत ले भारत म जब कोई विदेशी पहुना आथे, राष्ट्राध्यक्ष भारत आथे, तब मोर प्रयास रहिथे कि भोजन म भारत के मिलेट्स माने मोटा अनाज ले बने व्यंजन बनवावं। अउ अनुभव ये आए हे कि वो महानुभाव मन ल ये व्यंजन बहुते पसंद आथे अउ हमर मोटा अनाज के संबंध, मिलेट्स के संबंध म बने अकन जानकारी इकट्ठा करे के वो मन प्रयास घलो करथें। मिलेट्स मोटा अनाज जुन्ना काल ले हमर कृषि, संस्कृति अउ सभ्यता के हिस्सा रहे हे। हमर वेद मन म मिलेट्स के उल्लेख मिलथे अउ इही रकम पुराण नुरु अउ तोलकाप्पियम म घलो एखर बारे म बताए गे हे। आप मन देश के कोनो हिस्सा म जावव, आप मन ल उहाँ लोगन मन के खान पान म आने आने रकम के मिलेट्स जरूर देखे ल मिलही। हमर संस्कृति कस मिलेट्स म घलो बहुते विविधता पाए जाथे। ज्वार, बाजरा, रागी, सांवा, कंगनी, चीना, कोदो, कुटकी, कुट्टू ये जम्मो मोटा अनाज म आथे। भारत विश्व म मिलेट्स के सबले बड़का उत्पादक देश हे। इही पाए के ये पहल ला सफल बनाए के बड़का जिम्मेवारी घलो हम भारतवासी मन के कंधा म हे। हम सब्बो मन ला मिल के एला जन आंदोलन बनाना है और देश के लोगन मन म मिलेट्स के प्रति जागरूकता घलो बढ़ाना है। और संगवारी हो, आप मन बने रकम ले जानथव कि मिलेट्स किसान मन खातिर घलो लाभकारी हे अउ वो घलो खास करके छोटे किसान मन बर। असल म बहुते कम बखत म फसल तियार हो जाथे अउ एमे ज्यादा पानी के जरूरत घलो नहीं होवय। हमर छोटे किसान मन खातिर मिलेट्स विशेष रूप म लाभकारी हे। मिलेट्स के भूसा ला अच्छा चारा घलो माने जाथे। आजकल युवा पीढ़ी स्वस्थ जिंदगी अउ खान पान ला लेके बहुते केंद्रित हे। ये हिसाब ले घलो देखन तब मिलेट्स म भरपूर प्रोटीन, फाइबर अउ पोषक तत्व पाए जाथे। कइयों लोगन मन एला सुपर फूड घलो बोलथें। मिलेट्स के एके नहीं अनेकों लाभ हे। मोटापा ला कम करे के संग डायबिटीज, उच्च रक्तचाप अउ हृदय संबंधित रोग के खतरा ला घलो कम करथे। एखर संगे संग ये पेट अउ लीवर के बीमारी ले बचाव म घलो सहायक हे। थोड़ा देर पाछू हमन कुपोषण के बारे म बात करे हन। कुपोषण ले लड़े म घलो मिलेट्स बड़ लाभदायक हे। काहे कि ये प्रोटीन के संगे संग ऊर्जा ले घलो भरे होथे। देश म आज मिलेट्स ला बढ़ावा दे खातिर बहुत कुछ करे जात हे। एखर ले जुड़े शोध अउ नवाचार म ध्यान केंद्रित करे के संग एफपीओ मन ला प्रोत्साहित करे जात हे, जेखर ले उत्पादन बढ़ाए जा सकय। मोर अपन किसान भाई बहिनी मन ले यही आग्रह है कि मिलेट्स माने मोटा अनाज ल ज्यादा ले ज्यादा अपनावव अउ एखर लाभ उठावव। मोला ये देख के बहुते अच्छा लगथे कि आज कइयों ऐसे स्टार्टअप उभरत हैं जिन मन मिलेट्स ऊपर काम करत हैं। एमे ले कुछ मिलेट्स कुकीज बनावत हैं त कुछ मिलेट पैन केक और डोसा घलो बनावत हैं। उहें कुछ ऐसे हैं जिन मन मिलेट एनर्जी बार्स और मिलेट नाश्ता तैयार करत हैं। मैं ये क्षेत्र में काम करैया जम्मो लोगन मन ला गाड़ा गाड़ा शुभकामना देवत हूं। तिहार के ये मौसम में हम लोगन ज्यादातर पकवान में घलो मिलेट्स के उपयोग करथन। आप मन अपन घर में बने ऐसने पकवान मन के फोटो सोशल मीडिया में खचित साझा कराओ, ताकि लोगन मन के बीच मिलेट्स ल लेके जागरूकता बढ़ाए में सहायता मिले। मोर मयारूक देश के रवैया हो, अभी कुछ दिन पाछू मैं अरुणाचल प्रदेश के सियांग जिला में जोर सिंह गांव के एक खबर देखेंव। ये खबर एक ऐसे बदलाव के बारे में रहिस जेखर अगोरा ये गांव के लोगन मन ला कइयों बछर ले रहिस। असल म जोर सिंह गांव में इही महीना स्वतंत्रता दिवस के दिन ले 4G internet के सेवा चालू होगिस। जइसे पहिली कभी गांव म बिजली पहुंचे म लोगन मन खुश होवत रहिन, अब नवा भारत म वइसने खुशी 4G पहुंचे म होथे। अरुणाचल अउ उत्तर पूर्व के दूर सुदूर इलाका म 4G के रूप म एक नवा सूर्योदय होए हे। इंटरनेट कनेक्टिविटी एक नवा बिहान लेके आए हे। जेन सुभित्ता कभू खाली बड़का शहर म मिलत रहिस, वो डिजिटल इंडिया ह गांव-गांव तक अमरा दे हे। इही कारण देश म नवा डिजिटल उद्यमी पैदा होवत हें। राजस्थान के अजमेर जिला के सेठा सिंह रावत जी दर्जी ऑनलाइन ई स्टोर चलाथें। आप मन सोचहू, ये का काम होइस, दर्जी ऑनलाइन? असल म सेठा सिंह रावत कोविड ले पहिली टेलरिंग के काम करत रहिन। कोविड आइस त रावत जी ह ये चुनौती ल मुश्किल नहीं, भलुक अवसर के रूप म लेन। वो मन कॉमन सर्विस सेंटर माने सीएससी ई स्टोर ले जुड़िन अउ ऑनलाइन कामकाज शुरू करिन। वो मन देखिन कि ग्राहक बड़का संख्या म मास्क के ऑर्डर देवत हें। वो मन कुछ माई लोगिन मन ल काम म रख के मास्क बनवाना चालू करिन। ओखर बाद वो मन दर्जी ऑनलाइन नाव के अपन ऑनलाइन स्टोर शुरू कर देन, जेमे अउ कई रकम के कपड़ा बना के घलो बेचे लागिन। आज डिजिटल इंडिया के ताकत ले सेठा सिंह जी के काम अतेक बाढ़ चुके हे कि अब वो मन ला जम्मो देश ले ऑर्डर मिलथे। सैकड़ों माई लोगिन मन ला वो मन अपन इहां रोजगार दे हें। डिजिटल इंडिया ह यूपी के उन्नाव म रहइया ओम प्रकाश सिंह जी ला घलो डिजिटल उद्यमी बना दे हे। वो मन अपन गांव म 1000 ले जादा ब्रॉडबैंड कनेक्शन स्थापित करे हें। ओम प्रकाश जी ह अपन कॉमन सर्विस सेंटर के तीर तखार म निःशुल्क वाईफाई जोन के निर्माण घलो करे हें, जेखर ले जरूरतमंद लोगन मन के बहुते बड़का सहायता होवत हे। ओम प्रकाश जी के काम अब अतका बाढ़ गे हे कि वो मन 20 ले जादा लोगन मन ल नौकरी म रखे हें। ये लोगन मन गांव के स्कूल, अस्पताल, तहसील ऑफिस अउ आंगनबाड़ी केंद्र तक ब्रॉडबैंड कनेक्शन पहुंचावत हें अउ एखर ले रोजगार घलो प्राप्त करत हें। कॉमन सर्विस सेंटर कस गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस माने जेम पोर्टल म घलो अइसने कतको सफलता के कहानी देखे ला मिलत हे। संगवारी हो, मोला गांव ले अइसने कतको संदेशा मिलत हे, जेन इंटरनेट के कारण आए बदलाव ला मोर संग साझा करत हें। इंटरनेट ह हमर युवा संगवारी मन के पढ़ाई अउ सीखे के तरीका ला बदल दे हे। जैसे यूपी के गुड़िया सिंह जब उन्नाव के अमोइया गांव म अपन ससुराल आइस, त ओला अपन पढ़ाई के फिकिर होइस। फिर भारत नेट ह ओखर ये फिकिर के समाधान कर देइस। गुड़िया ह इंटरनेट के माध्यम ले अपन पढ़ाई ल आघू बढ़ाइस अउ अपन स्नातक घलो पूरा करिस। गांव-गांव म अइसने कतकोच जिंदगी डिजिटल इंडिया अभियान ले नवा शक्ति पावत हे। आप मन मोला गांव के डिजिटल उद्यमी मन के बारे म ज्यादा ले ज्यादा लिख के भेजव अउ उनखर सफलता के कहानी ल घलो सोशल मीडिया म खचित साझा करव। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, कुछ समय पाछू मोला हिमाचल प्रदेश ले मन की बात के एक श्रोता रमेश जी के पाती मिलिस। रमेश जी ह अपन पाती म पहाड़ के कइयों खूबी के उल्लेख करे हें। वो मन लिखे हैं कि पहाड़ म बस्ती मन भले दुरिहा दुरिहा बसथे, फिर लोगन मन के हृदय एक दूसर के बहुते नजीक होथे। सिरतोन म पहाड़ के रहिया लोगन मन के जिंदगी ले हम बहुत कुछ सीख सकत हन। पहाड़ के जीवन शैली और संस्कृति ले हमन ल पहली पाठ यही मिलथे कि हम परिस्थिति के दबाव म झन आवन त आसानी ले उनकर ऊपर विजय प्राप्त कर सकत हन। और दूसर, हम कैसे स्थानीय साधन म आत्मनिर्भर बन सकत हन। जिन पहली सीख के उल्लेख मैं करेंव, ओखर एक सुंदर चित्र ये दिन स्पीति क्षेत्र म देखे ला मिलत हे। स्पीति एक जनजातीय क्षेत्र हे। यहाँ ये दिन म मटर तोड़े के काम चलत हे। पहाड़ी खेत ऊपर ये एक मेहनत भरे और मुश्किल काम होथे। फिर यहाँ गांव के माई लोगिन मन इकट्ठा होके एक सगरा मिलके एक दूसर के खेत ले मटर तोड़थें। ये काम के संगे संग माई लोगिन मन स्थानीय गीत छपरा माझी छपरा ये गीत घलो गाथें। माने यहाँ आपसी सहयोग घलो लोक परंपरा के एक हिस्सा है। स्पीति म स्थानीय संसाधन के सदुपयोग के घलो सुंदर उदाहरण मिलथे। स्पीति म किसान मन जेन गाय पालथें, उनखर गोबर ल सुखो के बोरी मन म भर देथें। जब ठंडी आथे त ये बोरी मन ल गाय के रहे के ठिया म, जेला इहां खुड़ कहिथें, ओमे बिछा दिए जाथे। बर्फबारी के बीच ये बोरी मन गाय मन ल ठंड ले सुरक्षा देथें। ठंडी जाए के बाद इही गोबर खेत मन म खाद के रूप म उपयोग करे जाथे। माने पशु मन के अपशिष्ट ले उनकर सुरक्षा घलो अउ खेत मन बर खातू घलो। खेती के लागत घलो कम अउ खेत म उपज घलो ज्यादा। इही पाए के ये क्षेत्र ये दिन प्राकृतिक खेती खातिर घलो एक प्रेरणा बनत हे। संगवारी हो, इही रकम के कइयों सराहनीय प्रयास हमर एक अउ पहाड़ी राज्य उत्तराखंड म घलो देखे ला मिलत हे। उत्तराखंड म कइयों रकम के औषधि अउ वनस्पति पाए जाथे, जेन हमर स्वास्थ्य बर बहुते लाभ के होथे। इही म एक ठन फल हे बेडू। एला हिमालयन फिग के नाव ले घलो जाने जाथे। ये फल मन म खनिज अउ विटामिन भरपूर मात्रा म पाए जाथे। लोगन मन फल के रूप म त एखर सेवन करथेच्चे, संगे संग कई बीमारी के इलाज म घलो एखर उपयोग होथे। ये फल के यही विशेषता ला देखत अब बेडू के रस, एखर बने जेम, चटनी, अचार अउ ओला सुखा के तैयार करे गे ड्राई फ्रूट ला बाजार म उतारे गे हे। पिथौरागढ़ प्रशासन के पहल अउ स्थानीय लोगन के सहयोग ले बेडू ला बाजार तक आने आने रूप म पहुंचाए म सफलता मिले हे। बेडू ला पहाड़ी अंजीर के नाव ले ब्रांडिंग करके ऑनलाइन मार्केट म घलो उतारे गे हे। एखर ले किसान मन के आय के नवा सोता त मिलबे करे हे, संगे संग बेडू के औषधीय गुण के लाभ दूर दूर तक पहुंचे लगे हे। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, मन की बात म आज शुरुआत म हमन आजादी के अमृत महोत्सव के बारे म बात करेन। स्वतंत्रता दिवस के महान परब के संगे संग अवैया दिन म अउ कईयों ठन परब घलो अवैया हे। अभी कुछे दिन बाद भगवान गणेश के आराधना के परब गणेश चतुर्थी हे। गणेश चतुर्थी माने गणपति बप्पा के असीसा के परब। गणेश चतुर्थी के पहली ओणम के परब घलो शुरू होवत हे। विशेष रूप म केरला म ओणम शांति और समृद्धि के भावना के संग मनाए जाही। 30 अगस्त के हरतालिका तीज घलो हे। ओडिशा म 1 सितंबर के नुआखाई के परब घलो मनाए जाही।
नुआखाई के मतलब होथे नवा खाना, माने ये घलो दूसर कइयों परब मन कस हमर कृषि परंपरा ले जुड़े तिहार हे। इही बीच जैन समाज के संवत्सरी परब घलो होही। हमर ये सब्बो परब हमर सांस्कृतिक समृद्धि अउ जीवंतता के पर्याय हैं। मैं आप जम्मो मन ला ये तिहार अउ विशेष अवसर मन बर शुभकामना देवत हौं। ये परब मन के संगे संग काली 29 अगस्त के मेजर ध्यानचंद जी के जन्म जयंती म राष्ट्रीय खेल दिवस घलो मनाए जाही। हमर युवा खिलाड़ी मन वैश्विक मंच म हमर तिरंगा के शान बढ़ावत रहें, यही हमर ध्यानचंद जी के प्रति श्रद्धांजलि होही। देश खातिर हम जम्मो मन मिलके ऐसने काम करत रहन, देश के मान बढ़ावत रहन, यही कामना के संग मैं अपन गोठ समाप्त करत हौं। अवैया महीना एक घांव फेर आप मन ले मन की बात होही। गाड़ा गाड़ा धन्यवाद।